लो लो अधिवल कुम बैक्ट तुम्हें चयलेगन काट्टी मनी आज गैँ के बारे में तो मैं अब कले ये प्सक्रेंडने हैं की मूट वाल जिफ शुटेगे क्यों करता है तो दोस्तों यह बता आपने चाहता हूं मैं इसलिए ब्रश करता है ताकि उसके गंज से जो टूथ है उसमें फंगल इंफेक्शन हो सकते हैं और क्याविटी भी हो सकता है तो दोस्तों ब्रश कराने के लिए आपको एक मामूली सक्ट टूथ ब्रश लेना है जो कि आप पेट कर दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर चोटे-चोटे यह मतलब फंगल इंफेक्शन होगा है मैं इसको रेगलर ब्रश करता हूं लेकिन इसको रेगलर ब्रेशिंग करना चाहिए तो सबसे पहले आपको इसको मुझ को मतलब पाइट से पकड़ना है कि यह बहुत इसको इरिटेट होता है और यह आपको काड़ी सकता है इंच कि अब फ्यू इंचिस लेटर तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसना अच्छे से ब्रेश कर रहा है मज़े से इकड़ा तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अच्छे से ब्रेश कर रहा है यह और यहां पर सामने प्रेश करना चाहिए सामने से तोड़ा कि अच्छे से रगणा चाहिए ताकि वह फंगल इंफेक्शन सब निकल जाए और दोस्तों यह वह शराप दिया यह यह आपर सैज में बीद करना दिए और यह बहुत मज़े से प्रेश करा लिता है कि पुछ डॉग इस रहते हैं वह बहुत हिद्टेट करते हैं मतलब वह त्रेट हो जाते हैं प्रेशिंग से तो दोस्तों वह इसका ब्रेशिंग तो महत रिंसिंग लिए तोड़ा पानी रद दीजिए इसके सामने अपने आप पानी पीके वह महत रिंस हो जाएगा अपरशिंग कलेम तो उसके सामने पानी रखदेजिया में ऊत्रेशिंग लिए अपने आप मत बश्च कर लेगा कर लोस्तों पंपगों प्रेशिंग पंगों क्मश तो दोस्तो इस तरह करा सकते हैं और उसको रख सकते हैं तो दोस्तो आगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को और मैं हमेशा इस तरह के अच्छे-चे पर दोग्स के बारे में आपको इंफर्मेशन देता रहूंगा तो मैं और मेरे रॉकी की तरफ से बाइबाइब नाटा नाटा वाइब नाटा वाइब